So hello fun guys, Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ Capricorn साइन के लिए आने वाला November का महीना कैसा रहेगा। मीन्स makar rashi अगर आपके सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में आती है तो कैसा रहेगा ये जो November मंथ है, ओके आपके लिए। सो, यहाँ पे गाइस सबसे पहले तो आपके लिए टैरो रीडिंग हम देखेंगे टैरो के थ्रू, ओके। और उसके बाद गाइस आपके लिए ऑरिकल्स भी देखूंगे। एंड ऑल्सो गाइस अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके and hit the bell icon guys, okay, and subscribe करके ऑल पे सेट कर देना, ओके। एंड पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ओके। सो गाइज यहाँ से टैरो के थ्रू सबसे पहले हम देखते हैं कि starting of the month for Capricorns कैसा रहेगा, ओके। November का स्टार्टिंग ऑफ द मंथ कैसा रहेगा Capricorns मीन्स makar rashi वालों के लिए, ओके। सो यहाँ पेज ऑफ पेंटिकल्स कार्ड है पहला ही, ओके। सेकंड कार्ड है यहाँ पे just judgement card, okay. Mid of the month की क्या एनर्जीज हैं आपके लिए, the hanged man, okay. Mid of the month की क्या एनर्जीज हैं आपके लिए Capricorns. Ace of cups card है, ग्रेट। और एंड ऑफ द मंथ की क्या एनर्जीज हैं आपके लिए फॉर Capricorns makar rashi. यहाँ पे गाइस द वर्ल्ड कार्ड की एनर्जीज और लास्ट कार्ड यहाँ पे है आपके लिए the ace of sorry the queen of pentacles, okay. मेरे मुंह से एस ऑफ पेंटिकल निकला तो यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स की भी राशि हो सकती है, ओके। सो जिनकी भी राशि सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में Capricorn आती है उनके लिए आज ये रीडिंग है, ओके। सो यस यहाँ पे guys six of cups card और मिडिल एनर्जीज है six of swords, okay. So guys यहाँ पे जो ओवरऑल मंथ की एनर्जीज है, सबसे पहले तो राशियां बता देती हूँ। धन आ, makar rashi आपके लिए ये है, आपके लिए सीधे इसके जस्ट नीचे एस ऑफ पेंटिकल्स है। वाओ, इस टाइम इस जगह पे मैंने एस ऑफ पेंटिकल आपको बोला था और ये कार्ड नीचे ही छुपा हुआ था इस कार्ड के। सो, आपके लिए जो ओवरऑल मंथ की एनर्जीज है वो है, जो राशियां इंपॉर्टेंट वो है कैंसर, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस और Gemini Libra Aquarius, okay. And yes overall month बहुत अच्छा दिख रहा है गाइस Capricorns. कुछ अगर अड़चन आई भी ना उससे आप बाहर निकल जाओगे इस पूरे महीने में, ओके। मूव ऑन कर जाओगे बहुत ईजिली, ओके।
आप अपने अगर लव लाइफ में कोई लड़ाई झगड़ा आपका हो चुका है फॉर एग्जांपल पास्ट में, अब उससे मूव ऑन कर रहे हो, आगे बढ़ रहे हो, दोनों ही एक दूसरे के साथ फिर से प्यार से बातें कर रहे हो, फिर से एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हो, एंजॉय कर रहे हो, कि एक दूसरे को गिफ्ट्स शेयर कर रहे हो। वैसे भी फेस्टिव सीजन है, पार्टनर्स एक दूसरे को शायद आप लोग गिफ्ट दे रहे हो या वो आपको दे रहे हैं या आप भी दे रहे हो उनको, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं। ये November मंथ है, है ना, तो ऑफ कोर्स November के महीने में लव लाइफ बहुत अच्छी दिख रही है। कुछ लोग शादी का भी सोच सकते हैं, ठीक है, शादी की एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं, ओके। आ, ये आ, क्योंकि यहाँ पे ना मूव ऑन, एक जगह से दूसरी जगह चले जाना, ठीक है, ये एक दूसरे के साथ घूमने जा सकते हो, ट्रैवलिंग के भी यहाँ पे चांसेस दिख रहे हैं आपके। अगर फैमिली में देखें तो फैमिली में भी कहीं ना कहीं ट्रैवलिंग के चांसेस हैं, मतलब जो भी लोग सिंगल है ना वो उनके लिए ट्रैवलिंग के भी चांसेस हैं, लव लाइफ में भी बहुत अच्छी एनर्जीज आ रही हैं, ओके। सो यस, ये ओवरऑल मंथ की एनर्जीज हैं। अब स्टार्टिंग ऑफ द मंथ पे आ जाते हैं, ओके। सो यहाँ पेज ऑफ पेंटिकल्स कार्ड है और जजमेंट कार्ड की एनर्जीज है। सो ये शो करता है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में फाइनेंशियली अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं आपकी ज़िंदगी में, मनी वाइज अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही हैं, ओके। जजमेंट कार्ड आपको शो कर रहा है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में आपको जजमेंट मिलने वाली है, मीन्स यूनिवर्स आपके अब विशेष को फुलफिल करने वाले हैं। आपकी इच्छाएं थी कुछ मांगी हुई यूनिवर्स से, वो यहाँ पे फुलफिल हो रही हैं, okay. So starting of the month guys कुछ ऐसा रहने वाला है Capricorns आपके लिए, makar rashi जिनके भी सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में आती है उनके लिए, ओके। यहाँ पे saggitarius और Taurus वर्गो Capricorn राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, ओके, इस स्टार्टिंग ऑफ द मंथ पे, मतलब इन एनर्जीज में आप लोग रह सकते हो या इन राशियों के लोग आपको बहुत ज़्यादा मिल सकते हैं, ठीक है। So mid of the month यहाँ पे एनर्जीज हैं गाइस आपके लिए हैंगमैन और ace of cups card, okay. So I think यहाँ पे ये एनर्जीज दिख रही हैं मुझे कि आप कहीं ना कहीं स्टक एनर्जीज में हो, कहीं ना कहीं आप बहुत कुछ लर्न कर चुके हो अपनी लाइफ में और मिड ऑफ द मंथ में और भी कुछ लर्न कर रहे हो। आप किस सिचुएशन को लेके बहुत ज़्यादा अड़ चुके हो, मतलब आपको पता नहीं आगे क्या करना है, आपको ऐसा लग रहा है कि करना तो है, क्या करूँ अब, है ना। तो ऐसा कुछ यहाँ पे आप डिसीज़न नहीं ले पा रहे हो या फिर डिसीज़न ले भी चुके हो तो कहीं ना कहीं उन चीज़ों के बारे में लर्न कर रहे हो अभी, ओके। रिलेशनशिप में भी अगर स्ट्रक एनर्जीज थी तो उससे बाहर आ रहे हो मिड ऑफ द मंथ में, एंड यहाँ पे न्यू लव की एंट्री होते हुए दिख रही है आपके लिए, ओके। ओवरफ्लो लव शो करने वाले हैं वो पार्टनर आपको, बट हाँ ये यूनिवर्स की तरफ से ब्लेसिंग है आपके लिए, ओके। या ऐसा हो सकता है अगर आप सिंगल हो तो आपको अपनी फैमिली के थ्रू बहुत ज़्यादा लव केयर अफेक्शन देखने को मिलने वाला है, okay, mid of the month में।
सो, यहाँ पे guys end of the month की क्या एनर्जीज आ रही हैं यहाँ पे सबसे पहले तो, बट इसकी राशियाँ मैं बता दूँ तो Pisces sign and Cancer Scorpio Pisces राशि आपके लिए मिड ऑफ द मंथ में इंपॉर्टेंट दिख रही है। Okay, end of the month यहाँ पे है द वर्ल्ड कार्ड की एनर्जीज और queen of pentacles. Okay, so ये शो करता है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में गाइज, अ, आप लोग इस टाइम पे फाइनेंशियली अबंडेंट होना चाहते हो। आपको ना फॉरेन से क्लाइंट्स चाहिए अपने लिए, बिजनेसमैन हो, बिजनेस गर्ल हो आप इस टाइम पे। ओके, तो ऑफ कोर्स यहाँ पे आपको फॉरेन से क्लाइंट्स आते हुए दिख रहे हैं, फॉरेन से लोग आपकी तरफ आ रहे हैं, आपसे कोई ना कोई रीडिंग के लिए मांग कर रहे हैं, या फिर आपके लिए अगर आप टैरो रीडर हो, या फिर आपके लिए, अ, फॉरेन से क्लाइंट्स लाइक आप क्लॉथ्स का काम कर रहे हो, आप मेकअप का काम कर रहे हो, या फिर कैसे भी करके आप कोई, कोई भी काम है आपका, कर्म है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है, ओके, वहाँ पे आपको यहाँ पे लोग आ रहे हैं आपकी तरफ फॉरेन से। ओके, और यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है आपकी जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है, आपकी रीच बहुत बढ़ रही है, ठीक है, लोगों तक। तो ये energies end of the month तक दिख रही है मुझे Capricorns आपके लिए। और ऑल्सो मुझे ये भी दिख रहा है कि यहाँ पे रैबिट है, रैबिट अबंडेंस को शो करता है। सो येस डेफिनेटली आपकी लाइफ में अबंडेंस आते हुए दिख रही है। ओके, सो येस, uh, आपके लिए Taurus, Capricorn और ऑल्सो अगर आपको मैं वर्ल्ड कार्ड की एनर्जी से शो करूँ तो Leo, Scorpio, Aquarius, Capricorn, saggitarius, ये और भी राशियाँ इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। ओके, उसके साथ ही साथ Taurus, Capricorn के साथ ही साथ। Okay, and also guys Capricorns यहाँ पे ये एनर्जीज आपके लिए अब टैरो के थ्रू है। अब हम देख लेते हैं और चेक कर लेते हैं एनर्जीज ओके आपके लिए क्या आ रही हैं। सो गाइस इस मंथ में और क्या एनर्जीज आपके लिए आ रही हैं, क्या आप लोग अट्रैक्ट कर रहे हो और इस मंथ में November के महीने में। बाकी जिन्होंने भी पर्सनल रीडिंग्स ली हैं, thank you so much everyone. And जो भी लेना चाहते हैं गाइस तो वो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो गाइस आप पास्ट की चीज़ों से बहुत ज़्यादा अटैच्ड हो आई थिंक, ठीक है, और उन सब चीज़ों ने आपको बहुत हर्ट किया, इस वजह से वो चीज़ें आपके मन में घर बना चुकी हैं। तो आपको यहाँ पे कहा जा रहा है don't worry, move on from them, okay, move on करो उन सब चीज़ों से। ओके, एंड अपनी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स को एक्सपेक्ट करो। And yes, ace of cups आया ही था तो नई शुरुआत तो आपकी ज़िंदगी में हो ही रही है। ओके, आ, ये जो भी हर्ट है इसको भूल जाओगे आप आने वाले समय में, एंड भूलने की कोशिश करो। ओके, पास्ट की चीज़ों से आप लोग कहा जा रहा है अपने जो आपने मुंह में मुखौटा ओढ़ा हुआ था ना, मतलब हंसे हंसते रहते थे बट अंदर से दुखी थे, ठीक है, उससे आप बाहर आते हुए दिख रहे हो, ठीक है, एंड हैप्पीनेस आपकी ज़िंदगी में आ रही है, खुश दिख रहे हो मुझे आप बहुत। ओके, इस मंथ में five number, nine number, one number important हो सकता है, या फिर इस मंथ की वन डेट, फाइव डेट और नाइन डेट इंपॉर्टेंट हो सकती है। ओके, सो गाइस जो भी इस मंथ में न्यू मून आएगा उसकी क्या एनर्जीज हैं Capricorns आपके लिए? Okay, so the answer you need are coming. So जो भी क्वेश्चंस के आंसर्स आपको चाहिए थे वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। Okay, so full moon in Gemini की एनर्जीज आई हैं। सो फुल मून जो है उसकी क्या एनर्जीज है यहाँ पे है, your commitment is being tested. So आपकी जो कमिटमेंट है आपने दे रखी थी सबको, है ना, कि यस मैं इस चीज़ के लिए कमिटेड हूँ, एंड यस आपकी वो कमिटमेंट अब टेस्ट की जा रही है, ठीक है। एंड फर्स्ट क्वार्टर मून के energy, and take time to breathe out. I think guys, I think बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हो आप, बहुत ज़्यादा कर्म कर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा थके हुए हो आप इस टाइम पे, तो आपको कहा जा रहा है, गाइड किया जा रहा है कि take time to breathe out, अपने लिए टाइम निकालो। ओके, कोई आपको टाइम नहीं आपके लिए निकालेगा, आपको अपने लिए खुद टाइम निकालना होगा, अपना रेस्ट करना होगा। ओके, अगर नहीं रेस्ट कर पा रहे तो ऑफ कोर्स वो थकोगे ही आप, है ना, आपके अंदर एनर्जीज नहीं होगी कुछ करने की, तो कैसे चलेगा। सो, यहाँ से मैं गाइडेंस देख लेती हूँ आपके लिए क्या है गाइस, ऑरिकल्स के थ्रू। ओके, सेरेपिस भी आए हैं यहाँ पे। सो सेशन की एनर्जीज हैं आपकी, आपको कहा जा रहा है अपनी ट्रू सेल्फ की तरफ मूव ऑन करने की कोशिश करो। Okay, and rise up the darkness, the light is here. So of course rise up करो गाइस। किस चीज़ से राइज करना है? डार्कनेस से, अंधेरे से बाहर निकलकर रोशनी की तरफ बढ़ना है। ओके, एंड रोशनी यही है। ओके, ये आपको यही गाइड किया जा रहा है, रोशनी मतलब पॉजिटिव चीज़ें। ओके, सो आपके लिए यहाँ पे क्वान यन भी आई हैं, तो ये तो शो कर रही हैं प्यार और दया भाव शो करो सबको अपने अपनी तरफ से। ओके, एंड चूज करो लव को, and do what is right for everyone involve, offer a helping hand, offer करो guys helping hand. Okay, so anyways guys, कैसी लगी आपको रीडिंग? एंड I hope आपको अच्छी लगी हो ये रीडिंग Capricorns की। अगर आपको और साइंस देखने अपने आप चेकआउट कर लेना। I think मैं फोर साइंस डाल चुकी हूँ पहले, ये फिफ्थ साइन है आज, ठीक है। ऐसे ही एक दो तीन तक आपको हर एक zodiac साइन मिल जाएगा। Twelve to twelve science series चल रही है। ओके, सो एनीवेज गाइस अभी के लिए इतना ही। हर हर Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, take care, bye guys.